हलो फ्रेंट्स आज हम देखेंगे अपर चेस्ट के बारे में अपर चेस्ट को हम कैसे डबलब करें इसके बारे में आज वीडियो देखेंगे सबसे पहले अपर चेस्ट को डबलब करने के लिए हमको रेगुलर पूश अप जो है वो जरूर करना है रेगुलर पूश अप कै जाउन आफ इस तरह करके इसके कम से कम 10 जो है वह आपको करने है एट नाइन एंड टें टें यह कम से कम आपको थ्री सेट्स कर लेना है जिससे कि आपका बोडी थोड़ा सा हीट हो जाएगा और आपका जो टार्गेटेट मुसल है चेस्ट ओवराल चेस्ट अपर चेस्ट अब इसके बाद चुकी हमको अपर चेस्ट पी उपर काम करना है तो थोड़ा सा हम दो डंबल का सहरा लेंगे जैसे देख लीजिए आप यहाँ पर और हम यहाँ पर एंड को रखेंगे और उसके बाद यहाँ आपको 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 अपर चेस्ट का जो में इस तरह करके हम उप्षप को लगा लेंगे यह शारा वर्क आउट कर लेने के बाद आपको अब अपर चेस्ट का जो में का जैंने मसल्स होता है अब आपर यसका सब्सक्ता कि से करें keeping आपको आपका यह इनर चेस्ट होес ऑगया सेंट्रव फयरवर चेस्ट्ड हो गया यह मीडवन गया और यह जो आपको दिख रहा है यह यह हो गया आपका अपर है और निया तो यहां ने दो दंबल लिया है पेले प्री दंबल देख दिए यह उपने हें करते हैं इसके उपर प्रिसर पड़ता है हम इसको क्या करना है डंबल लेना है है सिंगल हैंड करके देखेंगे आपको कम सकम टेन करने हैं और थ्री डेप्टेशन इसके निकालने हैं दोनों हाद से करना है वन, टू, ट्री, फोर, एंड फाइव उसके बाद दोनों हैंड्स को इंगेज करना है डमल से और वन, टू, थ्री, थोड़े दर होल्ड करना है फिर धीरे-धीरे डाउन तो यह दो बेसिक जो एश्रसाइज हैं अपर चेस्ट के लिए इसमें आप बहुत सारे वेरियसेंस अपडाल सकते हो इसके अलावा देशिए यह जंबर वान, चू, प्री, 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 फवाइब, रेस्ट, यह वेरियसंस भी आप राल सकते हो इसमें इदी आप सिंगल डंबल का लोड ले सकते हो वाप तो आप तुछ को डबल कर देना है या इससे हैवी जो डंबल है उसके लोट को यूज करना है जैसे देखिए वान टू प्री पॉर प्वाई इस तरह करके आपको प्रेशर देना है अपने अपर चेस्ट के यह अपर चेस्ट के कुछ वेरियेशन्स है एक्सराइज के इसके अलावा अपर चेस्ट को डेवलब क करने के लिए थोड़ा से सोल्डर भी इसमें डबलब होगा उसके लिए कुछ देखिए इस एंगल में आकर आपको यह पुस्ट लगाना है यह 90 डिग्री आपको कर लेना है ज्यान रखना है सोल्डर पर ज्यादा ठार्गेट नीं करना है अपर चेस्ट पर टार्गेट नह थोड़ा सा इसको बाहर निकल लेंगे इस तरह करके हमको अपर चेस्ट के उपर इसको फोकस कर लाए इस एक्सराइज को आप हम तोड़ा सा अलग वरियेशन देंगे यहां पर डंबल की मदद से वान चू फ्री फोर इस तरह करके हम अपर चेस्ट को डेवलप कर से इसके बाद आप देख सकते हो आपका अपर चेस्ट कैसे ग्रो करता है और यहां पर इतना अच्छा से पंप किया है आप देख सकते हैं तो यह कुछ बेसिक एक्सराइज था जो कि हम जल्दी से अपर चेस्ट को हम एक्टिव कर सकते हैं जितना रेप्टेशन आप से निकल सके उतना इसका रेप्टेशन निकालिए यह बहुत ही अच्छा एक्सराइज है अपर चेस्ट को पंप करने के लिए अपर चेस्ट को डेवलप करने के लिए इसके अलावा इसमें आपका शुल्डर भी जो है जो इंगेज रहता है आपके फुरे हैंड के एक्सराइज के लिए बहुती जवरदार सी इसमें तुरा सा बैक भी इंगेज होता है तो अपर चेस्ट को सबसे हैं तहत्री एक्सराइज हैं अभी मैं थोड़े जाने में आ करने के बाद आप मुझे को में जरूरू बताएगा कि यह जो एक्सराइज मैंने बताया है यह आपको यूजफुल हुआ है यह नहीं तो मिलते हैं इस तरह का नए वीडियो और नए मसज़ चाड़िस में हो